जय गणपति। आज हम लोग बात करते हैं वृष राशि या वृष लग्न वालों का अक्टूबर महीने का क्या प्लान होना चाहिए, कैसी ग्रह स्थिति चल रही है जिसके अनुसार हम लोग प्लान करें। दीपावली भी है, त्यौहार का भी समय है। वृष राशि वालों के लिए ये जो पूरा महीना है, ये महीना है अपने कंपटीशन पर फोकस करने का, चुनौतियों पर फोकस करने का। आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी संघर्ष चल रहे हैं जीवन में, अब निर्णायक स्थिति में है, बिल्कुल आलस नहीं करना है, ऑफिस में एक्टिव रहना है। क्योंकि अगर आप, क्योंकि ईश्वर की ऐसी कृपा चल रही है कि आप अगर थोड़ी सी भी मेहनत करते हैं तो रिजल्ट आपको ज़्यादा मिलेगा, लेकिन वो थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। यानी आलस, मन ऐसा कहेगा आपसे कि वो थोड़ी सी भी मेहनत नहीं करना चाहता, तो मन को हम लोग ट्रैक पे लाते हुए ओवर मेहनत करनी है, खूब ज़्यादा मेहनत करनी है, क्योंकि रिजल्ट बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। साथ ही अगर कुछ आप एजुकेशन लेना चाहते हैं, देखिए एक विशेष बात आप समझ लीजिए कि कोई भी आप ज्ञान अर्जित करना चाहते हैं, प्रोफेशनली ज्ञान, या आपको ऐसा लगता है कि आपको करियर में कुछ चीज़ें हैं जहां हम लैक करते हैं, जहां कुछ कमी लगती है, तो उसकी कोई क्लास ज्वाइन करिए, उसकी कोई पुस्तक पढ़िए, उसकी कोई ऑनलाइन गाइडेंस लीजिए, जो भी आपके लिए उचित हो, जो भी सहूलियत हो वो करिए, लेकिन ज्ञान लेने का समय ये एक महीना नहीं है, लगातार तीन महीने, अक्टूबर से लगातार तीन महीने आपको बहुत ज्ञान लेना है। और इन तीन महीनों में जो आप ज्ञान ले लेंगे वो आपको लाइफ टाइम बहुत काम आएगा। इस बात को आप नोट कर लीजिए। तो इसलिए बिल्कुल आलस नहीं करना है और आपको ज्ञान लेना है। इसके अलावा ऑफिस में जो काम है वो रिसर्च ओरिएंटेड हो सकते हैं। आपका जो काम है वो काम भविष्य के लिए बहुत अच्छा हो सकता है, यानी निवेश। तो निवेश केवल धन का ही नहीं होता, आपके काम का भी निवेश होगा। आप जो काम आज करेंगे उस काम का अच्छा रिजल्ट आपको आगे मिलेगा। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि कम्युनिकेशन पावर आपकी बढ़ रही है, काफ़ी अच्छी हो रही है, लेकिन जब चीज़ें ज़्यादा अच्छी होती हैं उसका एक मद हो जाता है, उसका एक अहंकार हो जाता है। ये नहीं होना चाहिए। ओवर कॉन्फिडेंस में किसी को भी कुछ ऐसा मत बोल दीजिए कि जो बुरी लग जाए। और इस महीने ऐसे ही क्वेश्चन आ सकती है, वो घर हो, ऑफिस हो, बाहर हो, कहीं भी। ज़्यादा उत्साह में बिल्कुल भी ऐसा मत बोलिए जो कि मुंह से जहर निकल जाए। तो वाणी सही रखनी है। <clears throat> आपको अपनी वाणी सही रखनी है और बहुत मन लगाकर ज्ञान लेना है, ऑफिशियल काम करना है और लोन लेने से इस महीने बचना है। ध्यान रहिएगा कि कोई लोन नहीं लेना चाहिए। हाँ, केवल एक चीज़ के लिए आप लोन ले सकते हैं कि अगर आप वाहन लेना चाहते हैं तो धनतेरस है, इस दिन मुहूर्त है, आप वाहन ले सकते हैं और फाइनेंस करा सकते हैं। इसके अतिरिक्त अभी बचना चाहिए। इसके अलावा अब हम लोग आते हैं कौन-कौन सी पॉजिटिव डेट्स हैं, कौन सी निगेटिव डेट्स हैं, जिसको कि आपको अलर्ट रहना है। जो एक्टिव रहने वाली डेट्स हैं वो डेट्स हैं तीन तारीख, चार तारीख, सत्रह तारीख, अठारह तारीख, छब्बीस तारीख, सत्ताईस तारीख, तीस तारीख और इकतीस तारीख। और डेट अलर्ट्स जो हैं जिसमें कि आपको थोड़ा अलर्ट रहना है, यात्रा करने से बचना है, कोई भी रिस्क जोन में नहीं जाना है और पैसे भी किसी को उधार नहीं देने चाहिए। वो डेट्स हैं एक तारीख, दो तारीख, पाँच तारीख, छः तारीख, पंद्रह तारीख, सोलह तारीख, उन्नीस तारीख, बीस तारीख, इक्कीस तारीख, अट्ठाईस और उनतीस। इन डेट्स को थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा और आप बहुत अच्छे से त्यौहार मनाइए। हम लोग अगले महीने फिर मिलेंगे।